हलो फैंस वेलकॉम टो प्रफार एजुकेशन आज की वीडियो में हम इकुवेशन के लिए जो कोशन देख रहे थे एक्जाम्पल नुबर वान तो उसके कंडिनेशन में तीन कोशन और हैं जो आज हम कवर करेंगे तो लास्ट वीडियो में हमने कोशन देख लिए थे फिफ् यह अपका सिक्स्त कोशन जो है आया हुआ है इन कोशन में कालकुलेशन आका आपको बहुत जादा ध्यान रखना है तो इसलिए ही मैं इस सारे कोशन कवर कर रहे हूं ताकि जितनी भी बेसिक कालकुलेशन एक कोशन के बीच में होती है वो आप देख पाएं और उसको समझ में लिजाना ही होगा आपने क्योंकि ऐसा कुछ नेगेटिव वेल्यूस में हमारे पास कोई फार्मुला नहीं है जो नेगेटिव वेल्यू के केस में सॉल्व कर पाएं तो हम इसको सॉल्व कर लेंगे अब अल्फा क्यूब बीटा क्यूब हो जाएगा मल्टिप्लाइ की मल्टिप्लाइ में अगर दो टर्म जो मल्टिप्लाइ हो रही है उनकी पावर सेम है तब ही आप उन्हें कॉमन कर सकते हैं आप इसको कॉमन कभी नहीं कर सकते कि अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब की पावर अगर कॉमन है तो आप उसको क्यूब को कॉमन कर लेंगे और alpha plus beta whole का cube लिखे ऐसा कभी possible नहीं है और यह आपको करना ही नहीं है जब भी multiply हो रही है दो terms और उनकी power common है तब आप ऐसा कर सकते हैं तो यहाँ पर alpha cube plus beta cube के लिए मैंने formula देखा था last and हमने देखा था कि कैसे हम alpha plus beta के whole cube के लिए इसको बना सकते हैं तो यहाँ पर मैंने alpha cube plus beta cube के लिए formula यूज किया है जिसमें 3 alpha beta और alpha plus beta मैंने add किया है तो वही सेम चीज मुझे यहाँ subtract भी करने होगी इसकी जगा पर मैं put कर सकते हूँ alpha plus beta का whole cube minus 3 alpha beta and alpha plus beta as it is अब हमारे पास जो values 3 alpha plus beta और alpha beta के लिए वह हम put कर लेंगे तो यह हो जाएगा minus b by a का whole cube minus 3 c by a and minus b by a इसके लिए तो solve करेंगे यह minus minus यहाँ plus हो जाएगा पहले plus कर लिया इसको and यह minus b का cube ही रहेगा क्योंकि power जो है वो हमारे पास odd में है तो यह minus में रहेगा इसकी जगा लिख सकते है c cube by a cube and इन दोनों को आपस में हम साथ में कैसे लिख रहे है c b and a का square क्योंकि यह denominator में दो a है और दोनों multiply हो रहे है तो यहाँ पर अब मैंने इन दोनों को solve करना है ताकि मैं a cube common कर सकू and उस a cube को a cube से cancel out कर सकू आप ध्यान रखे यह tom अकेली नहीं है जो मैं यहाँ पर a cube से a cube cancel कर दूँ यह tom इसके साथ add हो रही है तब जाके यह पूरी एक tom बनती है तो अभी a cube common नहीं है तो इसके लिए आप a cube cancel नहीं कर सकते इसमें से तो यहाँ पर a की multiply होगी तो यह हो जाएगा 3abc अब इस पूरी term के लिए यह a cube common आगया है common आगया है तो cancel out हो जाएगा तो मेरे पास solve करके आया minus b cube minus 3abc by c cube ऐसे ही आपने यह question का solution करना है अगला question देखते हैं अगला question है यह आपका alpha by beta minus beta by alpha है whole का square इसको पहले अंदर वाले को solve कर लेंगे तो solve करते हैं यह जाएगा alpha by beta और यहाँ पर beta की जगा alpha नहीं है तो alpha का square हो जाएगा यहाँ पर beta नहीं है तो यहाँ पर beta का square हो जाएगा हमें multiply करना पड़ता है terms को तो यह ऻोगे alpha square minus beta square इसको हम लिख सकते हैं A-B and A-B A-B , तो यहां पर मैंने इससे लिख लिख लिए और 2 को, बतलब power को और इसके लिए अलग कर लिए, तो देन उसके बाद अब हम इसको solve कर लेंगे, यहां पर मैंने अलग अलग powers कर लिए इनके लिए, तो यह alpha-beta whole square and alpha-beta whole square, जियान रखें, इसलिए पावर्स को एक साथ ना रखे अलग अलग कर लिया है फार्मला यूज कर लेंगे अलफा माइनस बीटा को होल स्क्राइक लिए फार्मला नहीं पुट करेंगे क्योंकि हम यहां पर तो अलफा प्लस बीटा के जगा पुट कर सकते हैं तो अगर हम इसको और एक्स्पांड करेंगे तो हमारे पास और क्याल्कुलेशन बढ़ जाएगी यहां पर है ओजाएगा आलफा में हो जाएगा प्लस बीटा का होल स्क्राइक का फार्मला नहीं और गला होगा जिसमें मुझे ऐड करना होगा 2ab 2 έलफा बीटा एंड माइनस बी करना होगा 2 एलफा बीटा तो यहां आप देखेंगे कि इसको ऐसा बनाने के लिए एलफ़ ब्लस बीटा का होल स्क्वायर के फार्मुला में लाने के लिए मैंने याँ टू एलफ़ बीटा एड़ किया है और वही सब्ट्राइक्ट भी किया है ये इसका खुद का है जो हमने इसको सॉल्फ किया था तो इन दोनों को सॉल्फ करें तो माइनस फोर अलफ़ बीटा आजाएगा अब सारे टर्म्स ऐसी हैं जिसमें हम डारेक्ट अलफ़ ब्लस बीटा और अलफ़ बीटा के लिए वैल्यू पुट कर सकते हैं तो वैल्यू पुट कर लेंगे तो यहां पर मैंने वैलियू पुट कर लिए माइनसडी बीदकको स्क्वाइर माइनस फोर इंस से भाई ए माइनस भाई एका होल स्क्वाईर आंड हमारे पास दिनॉमेंटर में आएगा इनको अब सॉल्फ कर लेंगे तो सॉल्फ करते हैं इनको यहां पर मैं इसको लिख सकते हूँ बी स्क्वार और ए स्क्वार माइनस फॉर एसी जितनी भी टर्म आपकी नुम्रेटर में है उसको कॉमन करके हम साथ में लिख लेंगे यहां पर मैंने पहले किया है इसको मल्टिप्लाइ कर लिए अब छाहे तो इसको डारिक्ट पहले ego साल्व भी कर सकते हैं तब भी सैम ही भात है तो यह हो जाएगा b की power 4 and a की power 4 minus यह हो जाएगा 4cb square या 4b square c और a की power cube अब इन दोनों को same कर लेज़े, power common कर लेज़े and इसको मैं उपर ले आई हूँ तो यह हो जाएगा a by c reciprocal हो जाएगा इसका then उसके बाद अब हम इसको solve कर लेंगे तो यह हो जाएगा a की power 4 a की power 4 हो जाएगा यह इन दोनों solve करके यहाँ पर a की कमी है तो a b square c हो जाएगा यह and then उसके बाद अब a से cancel out हुआ तो 3a हाँ बचे and इसके जगा पर आजएगा a cube c ऐसे हमने इसका solution किया अगला question हमारे पास है अगला question है alpha square minus beta square इसको मैं direct लिख सकते हूं a minus b और a plus b के formula में formula हमेशा अगर याद रहेगा तो आप direct put करके solution find out कर सकते हैं अगर formula ही अगर आपको याद नहीं है तो उसमें फिर थोड़ा problem हो सकती है आपको सोचने में and then फिर आप करेंगे तो उसमें time जादा consume होता है जितने questions की practice करते रहेंगे उतनी जल्दी जल्दी आपको idea लगता रहेगा की question को कैसे करना है and practice और videos देखते रहें और हमें comment जरूर कीजे क्योंकि आपके comments से हमें बहुत help होती है कि हम कैसा कर रहे हैं जबसे हमने videos regular करना शुरू किया है तक से हमें आप हमें comments नहीं मिलते हैं videos पे तो कोशिश कीजे कि आप थोड़ा comments हमें करें and like करें हमारी videos को ज़्यादा ज़्यादा और आपके in comments की वज़े से ही हम अपने content को और अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं ताकि आप एक अगर basic level एक beginner भी है तो आप maths को और easily समझ पाएं तो please comment ज़रूर करें तो यहाँ पर हम अब क्या करेंगे इस question के लिए alpha minus beta और alpha plus beta है यहाँ पर ध्यान रखिए कि last question में तो alpha minus beta का whole square था तब हमने उसको उस तरीके से expand किया था मान लीजिए अगर यह ऐसा होता alpha minus beta का whole square होता तो हम इसको put करतें इस तरीके से बनाने की कोईश करतें तो हमने last देखा था कि alpha plus beta का whole square हमने ऐसे बनाया था and हमारे पास आया था फिर minus का 4 alpha beta and इसकी जगा value हमने solve करके हमारे पास आ गई थी beta b square minus का 4ac and by a square अब मुझे put करने है इसके लिए value alpha minus beta के लिए तो यहाँ पर तो square है तो यह square right hand side जाएगा तो मुझे एक value positive की मिलेगी एक negative की मिलेगी and यह पूरी term मेरी root में हो जाएगी तो ऐसे मैंने find out कर लिया alpha minus beta के लिए क्या value मैं put कर सकते हूँ तो यह बहुत बहुत ज़रुजरूरी था आपको समझना अगर आपको फिर भी इसमें कोई doubt है तो आप हमें comment कर सकते हैं then हमारे पास alpha minus beta की value आ गई है इसको put कर लेंगे इसकी जगह पर and alpha plus beta के लिए पूट कर लेंगे value तो values put करके हमारे पास यह आया solve करके तो ऐसे plus minus का साथ में कर लेंगे इसको तो b root में यहाँ पर एक minus है यहाँ पर plus minus है दोनों का same ही बात है तो यह positive or negative value ही देगा आपको then उसके बाद b हो जाएगा and root में b square minus 4ac by a square ऐसे आपने solutions करने हैं किसी भी given question के अगर आपको अभी भी कोई doubt है तो आप हमें telegram से जोड़कर अपने doubts क्लिकर कर सकते हैं अगर आपको हमारी videos पसंद आये तो like करें हमारी आगे आने वाली videos में update रहने के लिए subscribe करें और दोस्तों अगर आपके कुछ suggestions हैं तो हमें comment करें Thank you